वार का वैग्यानिक नाम साया मोटिसस्ट एट्रागोनोलोबस है इसे मध्य प्रदेश में चतरफली के नाम से भी जाना जाता है इसका अधिकतर उप्योग जानवरों के चारे के रूप में किया जाता है पशुओं को गवार खिलाने से उनमें ताकत आती है तथा दूधरू पशुओं की दूध देने की क्षमता में बहुतरी होती है वार से गूंद का निर्मान भी किया जाता है फली की सबजी में ऐसे लाएं स्वाद कई लोग इसी कारण से गवार की फली खाना बिलकुल पसंद नहीं आता है वार की फलीों में स्वाद लाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है ये फलीयां स्वास्थ्य वर्धक और गुनों से भरपूर होती है इन फलीयों में आपको स्वस्थ बनाने के सारे गुन होते है वार फली से स्वादिश्ट तरकारी बनाई जाती है वार और आलू वार फली को आलू के साथ प्याज में छूंक लगाकर खाने पर यह बहुत स्वाद लगती है तथा अन्य सबजियों के साथ मिलाकर भी बनाया जाता है जैसे दाल में सूट बनाने में पुलावित्यादी में फली में पाए जाने वाले पोशक तत्व वार की फली कमाल की सबजी होती है जो आपकी सिहत के लिए कई बड़े कमाल कर सकती है क्यूंकि इसमें सही मात्रा में केलशियम फाइबर प्रोटीन आएरन और फोलिक ऐसिड जैसे बहुत जरूरी तत्व होते है जो आपके स्वास्थ्य के लिए और आपकी शरीर के लिए असरदार होती है। अगर आप डाइटिंड कर रहे हैं तो उनके लिए यह सही सबसी है जो वजन नियंतरन करने के लिए उपयोग की जा सकती है। डाइबिटीज में असरदार गवार की फली को डाइबिटीज के रोगी उसे अपने भूजन में शामिल कर सकते हैं क्यूंकि गवार की फली में ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम होता है। डाइबिटीज के रोगियों के लिए यह फायदे मंद होती है। गवार की फली को डाइबि रूप से अपने भूजन में शामिल करते हैं उन्हें कभी पाचन संबंधी समस्या नहीं होती। गवार की फली खाने से कब्स की शिकायत से भी राहत मिलती है। हड्यों मजबूत करने के लिए गवार की फली हमारी हड्यों को मजबूत बनाने में सहायता करती है। आर्थराइटिस और दूसरी तरह की हड्यों से संबंधी समस्याओं से लडने में गवार की फली हमारी सहायता करती है। हाश्मी.com चैनल सब्सक्राइब करें. हन्यवाद